आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Yes Bank के बारे में। बाय करने की सलाह दी थी और देखिए आज कितना अच्छा बिजनेस अपॉर्चुनिटी मिला है। तीन बहुत बढ़िया खबरें लेके आए हैं आपके लिए। दिश टीवी का केस का स्टे मिल गया है। क्या यहां पर आगे विन भी मिलेगी? लग रहा है सब कानून के नियम से सब कुछ अच्छा हो जाएगा। देखिए डिश टीवी सागा एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड मैटर है, क्योंकि इसमें जो शेयर होल्डिंग थे वो एक बेस ही जो बना था वो थोड़ा गलत तरह से बेस बना था। यूपी पुलिस ने कहा है कि कोई वोटिंग राइट नहीं होंगे और उसके चलते हुए फिर हाई कोर्ट ने भी उसको केस को रफा दफा कर दिया था, पर सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर स्टे ग्रांट कर दिया है इसके साथ में। तो आज नवंबर 30 को यहां पर कहा है कि lenders voting right can not be frozen और यहां पर कहा है कि गौतम बुद्ध नगर की पुलिस यहां पर फ्रीज नहीं कर सकती है एक शेयर होल्डर के राइट्स। तो वी कैन नॉट परमिट दिस यहां पर। तो इसके चलते हुए ये एक अच्छी पोजीशन रहेगी Yes Bank के लिए और जिसके चलते हुए आज काफी अच्छा उछाल आया है यहां पर। All started in a very wrong foot. देखिए समझिए इस बात को, जो यहां पर बैड लोन था उसको फिर से साइफन करके money पैसा निकाला गया Yes Bank से और वो शेयर्स गिरवी रखे गए। तो चाहे कुछ भी हो, राइट्स आर राइट्स। अगर Yes Bank as a organisation के पास शेयर्स के राइट है तो वो उसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। देखिए गौतम थापर की एक दूसरी खबर है। गौतम थापर जो एक सीनियर ऑफिसर है यहां पर Yes Bank में, उनके खिलाफ एक ईडी ने रिपोर्ट की है और उनको छुट्टी पे भेज दिया गया है। अब बैन लो, बैड लोन्स बनाए जा रहे हैं जिसका कोई, कोई फाइनेंस नहीं हो सकता था, तो एनपीए बढ़ेंगे यहां पर, इसलिए उनको लीव पर भेज दिया गया है जब तक ये केस का पूरा तफ्तीश नहीं होती है। तो ये एक, अ, अगर वो उसमें दिखाए गए कि हाँ गौतम थापर जी ने कुछ गलत काम किया है तो हो सकता है अपनी जॉब भी लॉस करेंगे और साथ-साथ में यहां पर बाहर भी निकलेंगे। अब अगर शेयर होल्डर पैटर्न देखा जाए तो इंटरेस्टिंग पैटर्न बन रहा है। 6 से 9 महीना पहले कुछ लोगों ने शेयर खरीदे गए, तीन लाख छब्बीस चौबीस हजार शेयर इंसाइडर्स ने, और फिर 3 से 6 महीने के अंदर उनको बेच भी दिया गया। ये वही रेंज है जो हम शुरू से आपको बोलते आ रहे हैं दोस्तों। हमने इसकी एक आपको एक रेंज बताई थी कि अगर आप इस शेयर में निवेश करना चाहते हैं, आप हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं, 11 से 19 की रेंज है, तो वहां पर 11 से रेंज में खरीदा गया, 11 12 13 की रेंज में, और 19 से 20 की रेंज में इन शेयरों को बेचा गया है बाय इंसाइडर्स। तो ये एक वैल्यू के रेफरेंस में ओवर वैल्यू हो चुका था, इसलिए लोअर वैल्यू पर बाय किया और वहां पर अपना प्रॉफिट निकालकर उसको हायर वैल्यू पर बेच दिया गया है। हम इसको रिकमेंड कर रहे हैं शुरू से बाय करने के लिए, और 11 रुपए के नीचे तो बहुत बढ़िया स्टॉक है, आपको चाहे तो ग्रोथ और फ्यूचर की दृष्टि से ये बहुत अच्छी खबर लेके आए हैं। और यहां पर Yes Bank ने आज बहुत अच्छा बाउंस बैक किया है due to the Dish TV का स्टे मिलने के बाद में। आइए जरा चलकर टेक्निकल विश्लेषण करते हैं और देखते हैं क्या है इसके राइट लेवल्स। तो आज मॉर्निंग से ही अप मूवमेंट दिख रहा है, बारह रुपए बीस पैसे से बढ़कर ये हाई जो बनाया है ऑलमोस्ट तेरह रुपए का बना दिया था, अभी बारह रुपए सत्तर पैसे के आसपास ये चल रहा है, पांच प्रतिशत के आसपास, साढ़े चार प्रतिशत के आसपास चढ़ा हुआ है और ग्यारह करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हो चुके हैं ऑलरेडी इसमें यहां पर करीब करीब पौने तीन बजे के आसपास। तो वॉल्यूम के साथ बढ़ना काफी अच्छी बात है। इस तरह से अगर स्टॉक को देखा जाए तो ये एक लॉन्ग टर्म के लिए बहुत बढ़िया स्टॉक है। आप देखिए मैकडी ने इसको सेल सिग्नल जनरेट किया हुआ था, ये अपॉर्चुनिटी थी। हमने आपको चार्ट पर बोला हुआ है कि ये जो रेंज के नीचे अगर आता है तो वैल्यू बाय है, ये वापस इस रेंज में अब आना शुरू हो जाएगा। यहां से बारह के आसपास बहुत बढ़िया बाउंस बैक दिखाया है इसने। अगर एलिगेटर इंडिकेटर को देखें उसके बाद में यहां पर आप बुलिंजर बैंड की तरफ से, बैंड के लोअर हिस्से से अप मूवमेंट दिखाया है और बैंडविड्थ केवल आठ की रह गई है, जो कि एक अच्छा साइन है। यहां से कंसोलिडेशन के बाद बहुत बढ़िया ऊपर जाने की शुरुआत करेगा। तो आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में बना के रख सकते हैं। ये हमने standard disclaimer, we have hold it in our portfolio also. Margin बहुत अच्छे रहेंगे क्योंकि डिपॉजिट इनके पास बढ़ते जा रहे हैं, जो कि एक लो कॉस्ट फंडिंग मिलती है इनको इस तरह से। तो we have invested in a triangle pattern, lower level पर हमने काफी अच्छा निवेश किया है इसमें। Please consult financial advisor before investing trading और चैनल का फायदा ध्यान रखिए। हमारे साथ जुड़े तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।